दोस्तो यदि आप सौरफ गांगुली को एक महान भारती कप्तान मानते हैं तो हमारी इस वीडियो को लाइक जरूर कीजेगा दोस्तो एश्रकप का आगास 27 ऑगस्ते UAE में होने जा रहा है जिसमें भारत को अपना पहला ही मुकाबला अपने चिर प्रतिद्वन्दी पाकिस्तान से खेलना है ऐसे में पूर्व भारतिये कप्तान विराट कोहली पर सबसे ज़ादा नजरें ठीकी होंगी उनी को लेकर PCCI अदेक्ष सौरव गांगुली ने एक ऐसा बयान जारी किया है जिसे सुनकर खुद विराट कोहली को उनकी बातों पर भरोसा नहीं हो रहा है कि आकरकार सौरव ऐसा कैसे कह सकते हैं तो ऐसा क्या कह दिया सौरव गांगुली ने ये जानने के लिए हमारी वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखेगा लेकिन उससे पहले आप सभी को क्या लगता है कि विराट कोली और रोहित शर्मा कौन है इन दोनों में बहतर बै क्योंकि उनका लक्ष सिर्फ एश्या कप को हासिल करना नहीं बलकि साथ ही साथ अपने प्रतिद्वन्दी पाकिस्तान से वर्ल्ड कप का बदला लेना भी है ऐसे में नजरे भारती बल्ले बाजों के उपर जाती हैं भारती बैट्समैन की शान कहे जाने वाले विराट कोली काफी समय से आउट आफ फॉर्म चल रहे हैं और इस बात का अंदाजा इसी से लगाया जा सकता है कि पिछले तीन सालों से विराट कोली के बल्ले से एक भी सेंक्चुरी नहीं निकली है लेकिन जब सामने पाकिस्तान हो तब विराट कोली का एक अलग ही रूप देखने को म करण है कि सभी को एक बार फिर से विराट कोली से ऐसी ही उम्मीद है कि वो पाकिस्तान के सामने सेंक्चुरी लगा कर अपने फॉर्म की वापसी करेंगे इतना ही नहीं वो एश्या कप में सबसे अधिकरण बनाने वाले बल्ले बास भी बनेंगे विराट कोली इस समय इस सबसे बहले बनेगे आम करती है कि विराट कोली की परफोर्मेंस का असतर दिन बादिन गिरता जा रहा है इसी कारण कई बार विराट कोली को टीम से बाहर भी बैटना पड़ा है क्योंकि भारत के पास और भी कई उभरते हुए खिलाडी हैं जो विराट कोली की जगह ले सकते हैं बस उन्हें एक मौके का इंतजार है तो मुझे लगता है कि विराट कोली के पास एश्या कप उन्हें सावित करने के लिए अंतिम मौका होने वाला है क्योंकि यदि विराट कोली एश्या कप में सेंचुरी नहीं लगा पाते हैं तो हो सकता है कि उन्हें टीम से बाहर का रास्ता दिखा दिया जाए और यहां तक ही वो खुद सन्यास की घोशना कर दें ऐसा भी हो सकता है तो दोस्तों आपको क्या लगता है कि सौर्व गांगुली द्वारा दिये गए ये बयान सही है या फिर नहीं इस बात का जवाब हमेरी नीचे कॉमेंट बॉक्स में जरूर दीजेगा और ऐसी ही कवरों के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारी यूट्यब चैनल को दन्यगाद